Hello student, this is the question number 2.13 from atomic structure from chemistry NCERT class 11th. इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन एटम में उसका ट्रांजिशन करवाया जा रहा है n equal to four from n equal to four to n equal to two. ये हाइयर स्टेट है, हाइयर स्टेट मतलब हाइयर एनर्जी लेवल, और ये लोअर स्टेट है। और एक इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन कर रहा है n equal to four से n equal to two में। जब जब हाइयर से लोअर आता है तो यहाँ पे एनर्जी एमिट होती है, मतलब कैसी होगी, नेगेटिव। और वो बोल रहा है कि what is the wavelength of light, जो एनर्जी एमिट हो रही है उसकी वेवलेंथ कैलकुलेट करनी है। तो हम लोग पहले क्या लिखें, हम लोग पहले डेल्टा ई कैलकुलेट करें। डेल्टा ई का फॉर्मूला होता है, हम लोग लिख सकते हैं कि 2.18 into ten to power minus eighteen Z square one upon N one minus N one square minus one upon N two square. इस फॉर्मूले में क्या करते हैं, एन वन जो है वो अपनी लोअर स्टेट है और एन टू हाइयर स्टेट है। और जब भी ये फॉर्मूला यूज़ करें तो पहले डेल्टा ई कैलकुलेट कर लें इस फॉर्मूले के साथ में, चाहे इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन हाइयर टू लोअर हो रहा है या फिर लोअर टू हाइयर हो रहा है। और उसके बाद में हम देखें कि वहाँ पे एनर्जी एमिट हो रही है तो एनर्जी में माइनस कर दें, और अगर एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है तो उसको प्लस कर दें। सिंपल, और कुछ नहीं करना है। तो यहाँ पे वैल्यू कैलकुलेट करते हैं two point one eight into ten to power minus eighteen, और यहाँ हो जाएगा one by four four minus one by sixty. जो वैल्यू आ जाएगी two point one eight into ten to power two point one eight है यहाँ पे, into ten to power minus eighteen to three by sixteen. तो जिसकी वैल्यू यहाँ से कैलकुलेट होके आ जाती है point four zero eight into ten to power minus nineteen joule, ये जूल में है। अब लेकिन हमें यहाँ क्या पूछ रहा है, वेवलेंथ। तो लैम्डा कैसे निकल के आएगा, हमें एनर्जी पता हो चुकी है, तो लैम्डा इक्वल टू जो फॉर्मूला होता है E equal to H C by lambda, और तो लैम्डा इक्वल टू लिख सकते हैं यहाँ पे एच सी बाई ई। तो यहाँ आ जाएगा एच, एच की वैल्यू हो जाएगी six point six into ten to power minus thirty four, C हो जाएगा three into ten to power eight, और लैम्डा की वैल्यू यहाँ आ रही है point four zero eight into ten to power minus nineteen सॉरी ई की वैल्यू जूल। तो लैम्डा कैलकुलेट होके आ जाता है यहाँ पे four eight five, four eight five nanometre.